श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Pratima's unique diary में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको पंडित प्रदीप मिश्रा जी की कथाओं से सुनकर समझकर चार उपाय बताने का प्रयास करेंगे, जो कि आपकी अलग अलग समस्याओं, धन संपदा है, बीमारी है, मनोकामना पूर्ति है, उनसे संबंधित है, दुख कष्ट परेशानियों को दूर करने के उपाय हैं। आप सभी को शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आ जाते हैं अपने सबसे पहले उपाय पर, जो कि है बीमारियों के लिए। अगर घर में कोई सदस्य बीमार है, अक्सर बीमार हो जाता है या फिर दवाओं का लाभ नहीं हो रहा है, थोड़े थोड़े दिन में फिर से बीमार हो जाता है, तो आपको ये उपाय करना है। इसके लिए लेने होंगे आपको सात बेर। बहुत आसानी से आजकल मिल जाते हैं। शिवरात्रि का त्यौहार है तो पूजा के लिए तो आपने लिया ही होगा। सात बेर मात्र आपको लेने हैं, जो भी आपको आसानी से मिल जाए। साथ ही साथ तांबे के लोटे में एक लोटा शुद्ध जल ले लेना है और दोनों चीज़ें लेके आपको भगवान शिव के मंदिर चले जाना है। ये उपाय आप घर में भी कर सकते हैं। अगर घर में शिवलिंग है तो घर पर भी कर सकते हैं और मंदिर जाना चाहें तो मंदिर भी जा सकते हैं। पूरे शिवरात्रि का पूरा दिन बहुत शुभ है, कोई समय की पाबंदी नहीं है। किसी भी समय सुबह से लेकर के पूरे रात में भी आप ये उपाय जब चाहें तब कर सकते हैं, मंदिर नहीं तो घर में। जब आप शिव, शिवलिंग के पास पहुंच जाएंगे तब आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपने जो बेर ले रखी है उत्तर दिशा की तरफ मुख करके आपको खड़े हो जाना है और बेर को आपको अलग अलग जगह पर पूरे शिवलिंग में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए एक एक करके चढ़ा देना है। ठीक है, पूरे शिवलिंग में कहीं भी आप चढ़ा देंगे। फिर एक लोटा जो जल लेकर के गए हैं श्री शिवाय नमस्तुभ्यम करते हुए वो जल भी आपको चढ़ा देना है। भगवान से उस व्यक्ति का, बीमार व्यक्ति का नाम और गोत्र बोलना है और प्रार्थना करनी है कि उसकी बीमारी ठीक हो जाए, उसको स्वास्थ्य लाभ हो, दवाएं असर करें। और उसके बाद आपको वहाँ से बेर उठानी है। कितनी बेर उठानी है? एक। शिवलिंग पे चढ़ी हुई चीज़ ऐसे ही नहीं खाते हैं, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो प्रार्थना करनी है कि भगवान भोलेनाथ हमें इस एक बेर को उठा रहे हैं, औषधि के रूप में हमें आज्ञा दीजिए उठाने की। इस तरह से उस एक बेर को आप औषधि के रूप में वहाँ से लेकर आएंगे और जो बीमार व्यक्ति है उसको आपको उस एक बेर को चाहे एक दिन में, दो दिन में, कभी भी उसको खिलाना है। अगर उस दिन ज़रूरी नहीं है शिवरात्रि के ही दिन, अगर उस दिन वो नहीं है तो अगले दिन, दो दिन, चार दिन बाद उसको संभाल के रख दीजिए। जब भी वो व्यक्ति मिले आपको उस बेर को आपको उसे खिला देना है। आसान सा उपाय है, लाभ होना शुरू हो जाएगा। आते हैं दूसरे उपाय पर। दूसरा उपाय है, अगर किसी व्यक्ति को क्रोध बहुत ज़्यादा आता है, गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है आपके घर में, या बीमार की, इसको आप बीमारी में भी ये उपाय कर सकते हैं। साथ ही साथ में किसी को बुरी आदतें पड़ गई, बुरी संगत लग गई है, शराब का सेवन करता है या नशा किसी भी प्रकार का करता है, बुरी संगत है, इन सब चीज़ों के लिए आपको किसी को सुधारना चाहते हैं तब आपको ये उपाय करना है। इसके लिए लेने होंगे सात लौंग। आपको मात्र सात लौंग लेना है। लौंग फूल वाली होनी चाहिए, पीला फूल वाली लौंग पूजा पाठ में नहीं यूज़ करते हैं।
सात लौंग लेना है और एक लोटा जल लेना है। ये उपाय आप चाहें तो घर पे भी कर सकते हैं अपने, और नहीं तो शिव मंदिर में भी कर सकते हैं। शिवरात्रि के दिन ही करना है ये, क्योंकि उस दिन भीड़ बहुत ज़्यादा होती है, तो आप देख लीजिए जब आपको, और किसी भी समय कर सकते हैं, सुबह से लेकर के रात्रि तक में। जब आप मंदिर पहुंच जाएंगे तो उत्तर दिशा की तरफ मुख करके खड़े हो जाना है आपको, और सबसे पहले एक लोटा जल जो लेकर के गए हैं वो आपको शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है। आपको नीलकंठेश्वर महादेव का नाम लेना है, ठीक है। नीलकंठेश्वर महादेव का नाम लेते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जपते हुए भी आप ये जल आपको चढ़ा देना है। फिर जो लौंग आपने ली हुई है, सातों लौंग आपको माता अशोक सुंदरी का स्थान जो होता है वहाँ से लेकर जलाधारी तक आपको एक एक लौंग करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम नीलकंठेश्वर महादेव को स्मरण करना है और सातों लौंग आपको अशोक सुंदरी माता के स्थान पर चढ़ा देना है। और फिर से आपको चढ़ाने के बाद जो भी व्यक्ति के लिए आप प्रार्थना जिस भी तरह की करना चाहते हैं वो प्रार्थना वहाँ पर आपको करनी है। उसके बाद प्रार्थना करनी है कि हम ये लौंग जो है औषधि के रूप में ले जाना चाहते हैं महादेव, इसको औषधि रूप में बना दीजिए, और तभी आपको आज्ञा लेकर के ही लौंग वहाँ से सातों आपको उठा लेनी है। ध्यान रखना है यहाँ पे आपको सात की सातों लौंग उठा लेनी है और प्रसाद के रूप में उसे औषधि के रूप में लेकर के घर आना है। घर आपके जिसके लिए आप ये उपाय कर रहे हैं, बुरी आदत छुड़ाना चाहते हैं, शराब या क्रोध चाहते हैं कम हो जाए, उसको आपको ये लौंग धीरे धीरे करके कितने भी दिनों में जैसे भी आप समाप्त करवा पाएँ, सात के सातों लौंग धीरे धीरे करके उसको खिला देनी है। आ जाते हैं तीसरे उपाय पर। ये उपाय है मनोकामना पूर्ति के लिए, इच्छा पूर्ति के लिए कि कोई मनोकामना आप चाह रहे हैं पूरी हो जाए, इच्छा आपकी पूरी हो जाए, तब आपको ये उपाय करना है। इसके लिए लेना होगा आपको थोड़ा सा, मात्र थोड़ा सा आपको पीला चंदन मिल लेना है, ठीक है, हल्दी नहीं लेनी, पीला चंदन लेना है। साथ ही साथ आपको सात बेलपत्र लेने हैं। बेलपत्र कहीं से भी कटे फटे नहीं होने चाहिए, इसका आपको ध्यान रखना है, और पूरे सात बेलपत्र होने चाहिए, इसका ध्यान रखना है। अब जो आपने बेलपत्र ली हुई है, पीले चंदन का आपको एक पेस्ट जैसा बना लेना है और बेलपत्र की जो तीनों पत्तियां होती हैं उस पर आपको एक गोल बिंदी लगा देनी है। बिंदी आपको सारी पत्तियों पर लगा देनी है, इसका आपको ध्यान रखना है। बेल जब आपने बिंदी लगा दी सारी पत्तियों पर, फिर आपको चावल लेना है और हो सके तो चावल जो है बीच की जो पत्ती पे बिंदी लगाई है उस पर आपको चावल चिपका देना है और ये सातों बेलपत्र पर आपको करना है। जब भी आप बिंदी लगा रहे हैं तो ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जप करते रहें। दोनों चीज़ें लेकर के आपको शिव मंदिर में चले जाना है। घर पर भी ये उपाय कर सकते हैं आप। जब आप वहाँ पहुँच जाएंगे तो सबसे पहले एक लोटा जल जो आप लेकर के गए हैं, एक लोटा जल श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहते हुए चढ़ा देना है आपको, ठीक है। उत्तर दिशा की तरफ आपका मुख होना चाहिए। अब बेलपत्र कैसे चढ़ाएंगे? बेलपत्र चढ़ाने का क्रम आपको ध्यान रखना है इस उपाय में।
सबसे पहले जो आया चार बेलपत्र आपको शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देनी है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहते हुए चार बेलपत्र शिवलिंग के ऊपर चढ़ानी है। चिकना हिस्सा मतलब जहां आपने चंदन लगाया है वो हिस्सा शिवलिंग को टच होना चाहिए। इस तरह से चार चढ़ा दिए। अब बचा आपके पास तीन बेलपत्र। एक बेलपत्र आपको चढ़ाना है माता अशोक सुंदरी के स्थान पर चढ़ा देना है, ठीक है। और दूसरा बेल अगला बेलपत्र आप चढ़ाएंगे माता का जो हस्तकमल होता है वहाँ पर कटी भाग के पास आप वहाँ पर चढ़ा देना है एक बेलपत्र। छः बेलपत्र हो गए, एक बेलपत्र बचता है बचता है आपके पास, वो आपको चढ़ाना है। जो बाहर नंदी जी बैठे हुए हैं उनकी दोनों सींगों के बीच में एक बेलपत्र आपको रख देना है। दोनों सींगों के बीच मस्तक पर आपको एक बेलपत्र वहाँ चढ़ा देना है। फिर जो भी इच्छा है, मनोकामना है, वो मनोकामना वहाँ पर आपको व्यक्त करनी है। आपकी वो इच्छा बहुत ही जल्द पूरी हो जाएगी। बस बेलपत्र चढ़ाने का नियम और क्रम आप ध्यान रखिएगा। अब आ जाते हैं चौथे सबसे महत्वपूर्ण उपाय पर। ये उपाय है धन प्राप्ति के लिए, लक्ष्मी प्राप्ति के लिए, क्योंकि शिवरात्रि का दिन जो है शुक्रवार को पड़ रहा है। शुक्रवार का दिन जो है माता लक्ष्मी को भी समर्पित होता है। तो ये उपाय जो है मनोकामना पूर्ति, दुख कष्ट दूर करने का, परेशानियों को दूर करने का उपाय है आपका। इसके लिए दो दीपक आपको लेने हैं, आटे का नहीं, जो मिट्टी का दीपक आता है वो दो दीपक लेना है। एक गोल बाती का बनाना है और एक लंबी बाती का दीपक। दोनों दीपक घी के होने चाहिए, ठीक है। दो दीपक बना लिए आपने, घी के लंबी बाती और गोल बाती, और साथ ही साथ थोड़ा सा अक्षत ले लेना है, चावल ले लेना है और थोड़ा सा तिल भी आपको ले लेना है, हल्का सा एक चुटकी तिल मात्र लेना है आपको। अब सबसे पहले आपको जाना कहाँ पर है, ये उपाय शाम के समय करना है, प्रदोष काल में, ठीक है। लंबी बाती का दीपक लेकर के आपको जाना है बेल पेड़ के नीचे। बेल पत्र में शाम के समय माता लक्ष्मी का वास होता है, तो आपको वहाँ जा कर के लंबी बाती का दीपक प्रज्वलित करना है। उससे पहले नीचे आपको आसन देना है चावलों का, छत जो आपने लिया हुआ है उसका नीचे आसन रखिए और उसके बाद उसके ऊपर लंबी बाती का दीपक रखना है और प्रज्वलित कर देना है। फिर आपकी जो धन प्राप्ति की कामना है उसको व्यक्त करना है कि माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा हमारे परिवार पर बनी रहे। एक दीपक आपने जला दिया। अब दूसरा गोल बाती का दीपक लेकर के आपको शिवालय चले जाना है, शिव मंदिर में। जब आप वहाँ चले जाएंगे तो सब वहाँ पर आपको गोल बाती का दीपक जो है शिवलिंग के पास जलाना है। लेकिन जलाने से पहले जो एक चुटकी तिल आपने ले रखा है, ये दुख परेशानियों को दूर करता है, कष्टों को दूर करता है, हमारे ग्रहों को दुख अनुकूल करता है। तो काला तिल उस दीपक में डाल देना है, गोल बाती के दीपक में, और उस दीपक को प्रज्वलित कर देना है। फिर भोलेनाथ से अपनी जो इच्छा है, मनोकामना है, वो वहाँ पर कह देनी है, ठीक है। आसान सा उपाय है, बस दो दीपक आपको जलाना है। लंबी बाती का दीपक लक्ष्मी प्राप्ति के लिए है और ये जो दीपक होता है ये दुख परेशानियां कष्ट दूर करता है, मनोकामना आपकी पूर्ति करता है। दोस्तों, इस वीडियो में आपको चार उपाय बताए हैं शिवरात्रि के दिन करने के लिए। जो उपाय आपको आसान लगता है, आपकी समस्या से संबंधित है, वो उपाय करके ज़रूर देखिएगा। साथ ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूलें। आप सभी पर भगवान भोलेनाथ की कृपा, गौरी माता की कृपा सदैव बनी रहे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।